इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हम कौन सी ऐसी mistakes हैं जो लोग हम करते हैं और इससे हमारा क्या होता है, आंसर गलत होता है। अगर हम उन mistakes को सुधार लें तो हमारा जो कैलकुलेशन यानी हमारा जो आंसर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है under root x square plus three is equal to eight. अब गलती हम क्या करते हैं, हम इस तरफ लिखेंगे और फिर इसको सही कैसे हम किया जाए वो कैसे करेंगे। जैसे कि यहाँ पे लिखा है ये अंडर रूट, अगर ये अंडर रूट उधर जाएगा तो स्क्वायर में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक्स स्क्वायर प्लस थ्री और स्क्वायर में चेंज होगा, लेकिन हम इसका स्क्वायर नहीं करते, हम इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं, इनका बिना, बिना स्क्वायर किए। और फिर क्या करते हैं, इसको थ्री से यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर देते, थ्री को इसमें से घटा देते हैं तो एट माइनस थ्री बराबर कितना आ जाएगा, फाइव एक्स स्क्वायर बराबर फाइव, और स्क्वायर उधर जाएगा तो अंडर रूट, अंडर रूट उधर जाता है तो स्क्वायर चेंज होता है, तो यहाँ पे अंडर रूट फाइव आ गया। ये हमारी गलती होती है। अगर हम इसको सही तरीके से करें तो वो करने का क्या तरीका है, तो जो अंडर रूट यानी स्क्वायर रूट है उधर जाएगा तो स्क्वायर में चेंज होगा, तो एक्स स्क्वायर प्लस थ्री और एट का स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर, प्लस का थ्री उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो x, x square is equal to sixty four minus three आ जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर सिक्सटी वन और स्क्वायर चेंज हो जाएगा अंडर रूट सिक्सटी वन। तो जो हमारा राइट आंसर है वो हमारा ये है, और जो कि रॉन्ग आंसर है वो हमारा ये, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर इसका नहीं किया गया, एज इट इज यहाँ पे क्या किया गया, नोट कर लिया गया। फिर नेक्स्ट है हमारा x plus eight is equal to five. अब इसमें गलती क्या होगी, मैं एक तरफ लिखूंगा और सही कैसे हम करेंगे वो एक तरफ लिखूंगा। एक्स प्लस एट बराबर फाइव। अब गलती क्या करते हैं, हम यह लिखते हैं एक्स बराबर एट माइनस फाइव, यानी कि ये जो नंबर उधर गई है, ये जो नंबर है इक्वल के उधर गई है उसको हम पहले लिख लेंगे और जो यहाँ पे लिखी हुई नंबर उसको हम बाद में सब्सट्रैक्ट करेंगे, जो कि बिल्कुल ही गलत है। और हमारा आंसर क्या है आएगा थ्री, जो कि हमारा गलत है। हम हमें सही क्या करना चाहिए, यानी कि जो भी नंबर पहले से लिखी है उसको उसी प्लेस पे लिखे रहना देना चाहिए, और जो नंबर पीछे गई है उसको उस तरह, यानी माइनस में है तो माइनस में लिखेंगे, प्लस में है तो प्लस में लिखेंगे, ताकि हमारे आंसर में कोई गलती ना हो। फाइव को फाइव इक्वल के तुरंत बाद फाइव को लिखेंगे, जो नंबर पीछे गई तो उसको मैं सब्ट्रैक्ट पीछे लिखूंगा, ठीक है, जो उधर गई है। तो एक्स बराबर कितना आएगा माइनस का थ्री, जो कि हमारा सही आंसर है। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है m upon two plus one is equal to n. अब यहाँ पे क्या करते हैं, जो हम गलती करते हैं वो क्या होती है कि ये वन है उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो हम इसको लिख लेंगे m upon two is equal to n minus one, यानी कि ये हमारी मिस्टेक बिल्कुल होनी चाहिए, जो भी नंबर इधर से उधर गया है तो वो इस नंबर के बाद में ही लिखा जाएगा एन माइनस वन। अब mistakes यहाँ पे और क्या करते हैं, वो मिस्टेक ये करते हैं कि ये जो टू है यहाँ पे डिवाइड में उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में होगा, तो इस मल्टीप्लाई को या तो हम यहाँ पे कर देते हैं तो हम आंसर क्या लिखेंगे टू एन माइनस वन, यानी कि दोनों मल्टीप्लाई नहीं, क्योंकि ये जो अगर हम इसको ब्रैकेट माने तो इस दोनों में मल्टीप्लाई होना चाहिए। अगर यहाँ पे कोई और तीसरा टर्म लिखा हुआ है तो उस तीनों में क्या होना चाहिए, इस नंबर का मल्टीप्लाई होना चाहिए, जो कि हम लोग नहीं करते, हम लोग गलती से एक में मल्टीप्लाई करके लिख देते हैं, या फिर इसमें करेंगे, या फिर हम लिख सकते हैं इसकी जगह पे m is equal to n minus two, यानी इसमें मल्टीप्लाई कर दिया और हमने ये आंसर लिख दिया, जो कि दोनों ही गलत हैं। हमें लिखना क्या चाहिए, M is equal to two का जो है दोनों तरफ मल्टीप्लाई होगा, two into N minus one, और यहाँ पे दोनों तरफ मल्टीप्लाई होगा तो एम बराबर क्या आ जाएगा टू एन माइनस टू, जो कि हमारा सही जवाब। जो नेक्स्ट मिस्टेक हम लोग करते हैं ग्रेटर और स्मॉलर पहचानने में, यानी कि अगर डेसिमल नंबर में कोई कौन सा ग्रेटर है यानी कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा है ये पहचानना हो तो हम मिस्टेक क्या करते हैं, जैसे यहाँ पर नंबर दिया है zero point four eight five and zero point seven, और हम लोग इस विचार से सोचते हैं कि इसमें थ्री डिजिट्स दी गई हैं तो यानी कि ये बड़ा होगा, इसमें केवल वन डिजिट दी गई है जो कि छोटा होगा, जो कि हम लोग मिस्टेक करते हैं। और हम लोग बता देते हैं कि ये नंबर हमारा क्या है, ग्रेटर है। क्या है ये नंबर हमारा ग्रेटर है और ये हमारा स्मॉलर है, जो कि बिल्कुल ही गलत है। ऐसा नहीं होता है। हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे, हम यहाँ पे ऐसे लिख लें zero point four eight five and zero point seven. इसको सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, यहाँ पे आ, सबसे ज़्यादा मैक्सिमम डिजिट किसमें है, ये इसमें है, यानी थ्री डिजिट्स इसके पॉइंट के बाद हैं। तो इसको भी यहाँ पे सबसे पहले ये जीरो से जीरो मैच होना चाहिए, दोनों जगह जीरो है तो बिल्कुल सही है। अब हमें मैच करना है, यहाँ पे जितनी थ्री डिजिट्स हैं तो इधर भी हमें थ्री डिजिट्स ही लानी है। तो लाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे जीरो हम फिल कर लेंगे। अब हम एज्यूम करेंगे कि फोर एट फाइव बड़ा, यहाँ मान लीजिए पॉइंट पॉइंट कुछ भी नहीं, यहाँ पे पॉइंट पॉइंट कुछ भी नहीं है, और यहाँ पे लिखा हुआ है सेवन डबल जीरो मान लीजिए, यहाँ पे कितना फोर एट फाइव, तो कौन बड़ा है, तो सेवन डबल जीरो बड़ा है। इसका मतलब हमारा ये जो नंबर है वो हमारा ग्रेटर है, जो कि सही तरीके से ग्रेटर है, ठीक है। और ये तो हम एक अपनी झूठा भ्रम फैला लेते हैं कि इसमें ज़्यादा डिजिट्स हैं तो ये नंबर हमारा बड़ा होगा। फिर इसी तरह फ्रैक्शन की बात करें तो फ्रैक्शन में भी पहचानना हो कि कौन बड़ा फ्रैक्शन है कौन छोटा फ्रैक्शन है, तो मन में हमारा फिर से वही भ्रम आ जाता है कि ये नीचे टेन लिखा हुआ है, इसका मतलब ये नंबर जो होगा वो बड़ा होगा, इसमें फोर लिखा हुआ है ये नंबर छोटा होगा, जो कि बिल्कुल ही हमारा सोचना बिल्कुल ही गलत है। इसमें होता क्या है, मान लीजिए कोई भी एक चीज़ है और यहाँ पे भी उतनी चीज़ है, सेम चीज़ है, यहाँ पे चार हिस्सों में उसको बांटा गया, यहाँ पे दस हिस्सों में बांटा गया, तो जो दस हिस्सों में चीज़ बटेगी वो बहुत चीज़ छोटी छोटी होगी, जो चार हिस्सों में बटेगी वो उस दस दस के अकॉर्डिंग क्या होगी, वो बड़े बड़ी होगी। तो आपको खुद सोचना चाहिए, आपको आ, किसी एक एक का चौथाई पार्ट दिया जाएगा वो बड़ा होगा, या किसी एक ही चीज़ का दसवां पार्ट दिया जाएगा, सेम चीज़ है उसका दसवां पार्ट देंगे तो वो बड़ा होगा, या फिर उसी सेम चीज़ का चौथाई पार्ट देंगे तो कौन सी चीज़ बड़ी होगी। तो आपको सोचना चाहिए चौथाई जो पार्ट होगा वो ज़्यादा बड़ा होगा, उसको दस हिस्सों में बटाएगा तो और छोटा होगा ना, कोई केक ले लो या कोई भी चीज़ ले लो, तो जो चार चार हिस्सों में बटा गया वो तो ज़्यादा बड़ा होगा, जो दस हिस्सों में बटा गया वो क्या होगा, छोटा होगा। तो जो हमारी बड़ी नंबर होगी वो वन अपॉन फोर होगी और स्मॉलर नंबर क्या होगी वन अपॉन टेन। तो आपको ये समझना है कि अगर ऊपर की जो डिजिट्स हैं वो सेम है तो जिसमें ज़्यादा बड़ा नंबर नीचे लिखा होता है वो उतनी ही छोटी होती है, जिसमें छोटा नंबर लिखा होता है वो उतनी ही बड़ी होती है। बस कंडीशन क्या होनी कि ऊपर जो नंबर है वो सेम होने चाहिए, वन है, टू है, टेन है, फाइव है, टेन है, कुछ भी हो इससे मतलब नहीं है। जैसे कि यहाँ पे दिया हो five point seven and five upon twelve, तो कौन बड़ा होगा, तो बड़ा हमारा क्या होगा, कोई पाँच ग्राम है या पचास पाँच किलो उसको सात हिस्सों में बांटा गया तो कितना बड़ा, वही पाँच किलो अगर मान लीजिए कुछ भी चीज़ है उसको बारह हिस्सों में बांटा गया तो वो क्या होगा, वो उतनी ही कम होगी। तो ये हमारी क्या होगी, ग्रेटर होगी, और ये हमारी क्या होगी, स्मॉलर होगी। I hope आपको ये मिस्टेक समझ में आई होंगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं हमें कमेंट करके बता सकते हैं।